नमस्कार, आपका स्वागत है the shine knowledge में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस को आप सबसे पहले देख सके। दोस्तों, भगवान कृष्ण ने महाभारत काल में ही कलयुग का विस्तार पूर्वक वर्णन कर दिया था। कलयुग में लोग कैसे होंगे, जीवन कैसे व्यतीत होगा, लोगों का व्यवहार एक दूसरे के प्रति कैसा होगा, यह सब उस काल में ही बता दिया गया था। यहाँ हम प्रस्तुत करेंगे भगवान कृष्ण द्वारा कलयुग के बारे में बताए गए 5 कड़वी बातें जो आज 100% सच हो रहे हैं। महाभारत काल में ही पांचों पांडवों के मन में कलयुग के बारे में जानने की जिज्ञासा थी। उन्होंने एक बार भगवान कृष्ण से पूछा कि कलयुग में मनुष्य कैसा होगा, लोगों के विचार कैसे होंगे और मोक्ष प्राप्ति कैसे होगी। ये प्रश्न सुनकर भगवान कृष्ण ने पांचों पांडवों को वन में जाने के लिए कहा और ये भी कहा कि जो कुछ भी तुम वहां देखोगे मुझे विस्तार पूर्वक आकर बताना। पांचों भाई वन में जाकर वापस आए और भगवान कृष्ण को क्या बताते हैं, चलिए जानते हैं। युधिष्ठिर महाराज ने एक दो सूंड वाले हाथी को देखा और वो बहुत आश्चर्यचकित हो गए। जब उन्होंने भगवान कृष्ण को इस दृश्य के बारे में बताया तो भगवान ने उत्तर दिया, कलयुग में ऐसे लोग राज करेंगे जो बोलेंगे कुछ और, करेंगे कुछ और। ये लोग दोनों ही ओर से शोषण करेंगे। भीम ने देखा एक गाय को जो अपने बच्चे को इतना चाट रही थी कि बच्चे का रक्त निकल आया था। भीम यह देखकर दंग रह गए और भगवान कृष्ण से इसका अर्थ पूछा। कृष्ण ने बताया कि कलयुग का मनुष्य अपने बच्चों से इतना आसक्त होगा कि ऐसी ममता के कारण बच्चों का विकास रुक जाएगा। यदि किसी का पुत्र साधु बना तो सब उसके दर्शन करेंगे, परंतु यदि स्वयं का पुत्र साधु बना तो दुखी हो जाएंगे, रोएंगे कि मेरा पुत्र किस राह पर चल रहा है, इसका क्या होगा। कलयुग में लोग बच्चों को मोह माया और परिवार में ही बांध कर रखेंगे और उसका जीवन वहीं नष्ट हो जाएगा। फिर भगवान ने वास्तविकता बताते हुए कहा कि तुम्हारे पुत्र तुम्हारे नहीं हैं, बल्कि उनके पत्नियों की अमानत है। पुत्रियां उनके पतियों की अमानत है। यह शरीर जो है मृत्यु की अमानत है और आत्मा परमात्मा की अमानत है। अर्जुन ने देखा एक पक्षी जिसके पंख पर वेद की ऋचाएं लिखी हुई थी, परंतु वो एक मनुष्य का मांस खा रहा था। यह देखकर अर्जुन हैरान हो गए। इस पर भगवान कृष्ण ने बताया कि कलयुग में ऐसे लोग होंगे जिन्हें विद्वान कहा जाएगा, किंतु उनकी मनसा यही होगी कि किसके जल्दी मृत्यु हो और उसकी संपत्ति को अपना लिया जाए।
व्यक्ति का औहदा चाहे कितना भी बड़ा होगा, परंतु उसकी दृष्टि दूसरों की संपत्तियों पर ही रहेगी। ऐसे लोग बहुत होंगे जो दूसरों के धन को छीनने के लिए आतुर होंगे। वास्तविक संत तो कोई कोई ही होगा। नकुल ने देखा कि एक भारी चट्टान पर्वत से गिरी और बड़े से बड़े वृक्ष भी उसे नहीं रोक पाए, लेकिन वो एक छोटे से पौधे से आकर टकराकर रुक गई। इसका अर्थ बताते हुए कृष्ण ने कहा कि कलयुग में मनुष्य की बुद्धि क्षीण हो जाएगी, उसका जीवन पतन हो जाएगा और इस पतन को धन या सत्ता के वृक्ष से रोकना संभव नहीं है। किंतु हरिनाम रूपी एक छोटे से पौधे से मनुष्य का जीवन पतित होने से रुक जाएगा। हरि कीर्तन से मनुष्य की बुद्धि प्रबल होगी। सहदेव ने देखा वन में बहुत सारे कुएं हैं, जिनमें से बीच का जो कुआं है वो केवल खाली था, जो कि सबसे गहरा था। कृष्ण ने इसका अर्थ बताया कि कलयुग में धनी व्यक्ति अपने शौक के लिए पुत्री विवाह में, उत्सवों में, बहुतायत में धन खर्च करेंगे, परंतु यदि किसी भूखे को देखेंगे तो उसकी सहायता करने में किसी को कोई रुचि नहीं होगी। इंद्रियों की संतुष्टि, मदिरापान, मांस भक्षण और व्यसन में धन खर्च किया जाएगा। जो लोग ऐसी आदतों से दूर होंगे उन पर कलयुग का नहीं बल्कि परमात्मा का प्रभाव होगा। तो दोस्तों, ये है Kalyug ke panch bre Satya जो भगवान कृष्ण द्वारा बताए गए थे और आज भी सच सच हो रहे हैं। आज हम अपने आगे की वीडियोस में भी चर्चा करते रहेंगे भगवत गीता, रामायण तथा महाभारत के अन्य तथ्यों के बारे में। आपको हमारा आज का एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो को शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। हरे कृष्णा।
नमस्कार, आपका स्वागत है the shine knowledge में। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।